नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप tecno pova में या पोवा 2 में या टेक्नो के किसी और फ़ोन में आप किस तरह से wifi की सेटिंग्स कर सकते हैं या फिर connect कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे इस तरह से स्क्रॉल करना होगा और स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे आपको wifi दिखेगा, यहाँ पे होल्ड करके रखना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको ऑन ऑफ का बटन दिख जाता है। इसके ऊपर यहाँ पे स्कैनर दिख जाता है, जिससे आप किसी भी wifi qr code को स्कैन करके बिना पासवर्ड के connect कर सकते हैं। और यहाँ पे आपके अवेलेबल नेटवर्क दिख जाते हैं। इसके बाद नीचे करोगे तो यहाँ पे मैनुअली ऐड करने का ऑप्शन आ जाता है। इसके बाद यहाँ पे आपको wifi स्मार्ट कम्युनिकेशन यानी कि ऑन कर दोगे तो यहाँ पे अगर आप रेंज में होगे, जो भी connect किया होगा नेटवर्क, तो ये ऑटोमेटिकली connect हो जाएगा। अब यहाँ पे पहले इंटरफेस बता रहा हूँ आपको। और यहाँ पे wifi इंटरफेस होता है। wifi प्रेफरेंस में आपको यहाँ पे ओपन नेटवर्क नोटिफिकेशन, यानी कि जब आपको हाई क्वालिटी पब्लिक नेटवर्क आएगा आपके रेंज में तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा चाहो तो। और यहाँ पे auto switch to mobile data, अगर मोबाइल आपका wifi काम नहीं कर रहा है तो ऑटोमेटिकली मोबाइल डेटा पे स्विच हो जाएगा। तो ये चीज़ें मिल जाती है आपको, ये सेटिंग मिल जाता है, बाकी wifi डेटा यूजेज मिल जाता है। तो यहाँ पे हम connect करके देखेंगे तो सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे ये जो है ना कनेक्टेड है। तो पहले मैं डिसकनेक्ट कर देता हूँ। तो डिसकनेक्ट करने के लिए यहाँ पे फॉरगेट पे क्लिक कर दोगे। अब यहाँ पे ये जो कनेक्टेड शो कर रहा है इस पर आप क्लिक करोगे, किसी भी wifi हॉटस्पॉट के लिए क्लिक करके आप अपना पासवर्ड एंटर कर दोगे, जो भी wifi का पासवर्ड है, इसके बाद connect हो जाएगा। ये एक तो हो गया कि ये आपने पासवर्ड डाल के connect किया है। और दूसरा तरीका हो जाता है यहाँ पे qr code का स्कैन करके आप connect करते हो। और तीसरा तरीका होता है कि आप यहाँ पे अपना wifi को शेयर कर सकते हो। यहाँ पे क्लिक करोगे तो ऐसे क्लिक करोगे तो आपका qr code है, आप qr code को किसी भी मोबाइल से स्कैन करो बिना पासवर्ड के connect हो जाएगा। तो ये थी wifi की सेटिंग्स एंड connect कैसे कर सकते हैं। फिर भी कोई दिक्कत आती है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।